Pandavako Ki Janm Katha. पांडव हस्तिनापुर के राजा पांडु और उनकी दो पत्नियां कुंती और माद्री के पांच शक्तिशाली और कुशल पुत्र थे। महाभारत में युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव ये पांच पांडव सबसे अधिक सराहना के पात्र रहे। इनके जन्म की कहानी न सिर्फ दिलचस्प है बल्कि हैरान कर देने वाली भी है। एक बार राजा पांडु अपनी पत्नियों के साथ शिकार करने के लिए जंगल में गए। राजा पांडु को वहां एक हिरण का जोड़ा दिखाई दिया जो एक दूसरे से बेहद प्यार करता था। जब राजा की नजर उस जोड़े पर पड़ी तो उन्होंने तीर निकालकर नर हिरण को निशाना बनाया और तीर छोड़ दिया। तीर सीधा हिरण की छाती में जाकर लगा। वह हिरण कोई और नहीं बल्कि हिरण के वेश में ऋषि किदम्बा थे। उन्होंने पांडु को श्राप दिया कि वह जब भी किसी महिला के करीब जाएंगे तभी उनकी मृत्यु हो जाएगी। पांडु ने ऋषि किदम्बा से क्षमा मांगी, लेकिन तब तक वो मर चुके थे। श्राप के कारण राजा पांडु ने राज्य त्याग दिया और अपनी पत्नियों से निवेदन किया कि वापस राज्य लौट जाए, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। कुंती और माद्री जंगल में राजा पांडु के साथ रहने लगे। उस समय उनकी कोई संतान नहीं थी। तब कुंती ने अपने पति को बताया कि उन्हें ऋषि दुर्वासा ने वरदान दिया था कि वह किसी भी भगवान को बुलाकर उनसे एक शिशु को प्राप्त कर सकती है। दुर्वासा द्वारा कुंती को दिए गए मंत्रों के उपयोग के माध्यम से उसने यम यानी धर्म के देवता का आवाहन किया, जिससे उन्होंने युधिष्ठिर को जन्म दिया। उसने फिर पवन देव से भीम, इंद्रदेव से अर्जुन के रूप में एक और पुत्र प्राप्त किया। इस प्रकार उसके तीन पुत्र हो गए, लेकिन माद्री के एक भी पुत्र नहीं था। तब कुंती ने भी माद्री को यह मंत्र विद्या सिखाई। मंत्रों की मदद से माद्री ने अश्विनी कुमार को बुलाया, जिन्होंने उसे नकुल और सहदेव पुत्र के रूप में दिए और इस प्रकार पांच पांडवों का जन्म हुआ। देवताओं से प्राप्त सभी पांडव देवताओं की तरह ही दिव्य गुण प्राप्त थे। और इसी के साथ पांडवों के जन्म की यह कहानी समाप्त होती है।